विद्यार्थियों, आज प्रथम वर्ष भूगोल के विद्यार्थियों के लिए आज हम पढ़ाई करेंगे भूमिगत जल, उससे बनने वाली स्थलाकृतियाँ, जिन्हें कार्स्ट स्थलाकृतियाँ कहा जाता है। भूपटल के नीचे चट्टानों में छिद्र, दरार, परतों में जो जल होता है उसे भूमिगत जल या भौम जल कहते हैं। इसके प्रमाण देख सकते हैं आप, कुआं, गीजर, जल स्रोत, ये सारे जमीन के नीचे जो पानी है उसके ही तो प्रमाण हैं। इस जल को सहजात जल भी कह दिया जाता है। इसके कार्य क्या हैं आप इसके बारे में जानते हैं। इसके कार्य का महत्व तो वैसे कम है, जो बहता हुआ जल है वो तो अपरदन भी करता है, परिवहन भी, निक्षेपण भी। यहाँ पर उसकी प्रक्रिया थोड़ी सी अलग है, क्योंकि भूमिगत जल में प्रवाह बहुत ही धीमा होता है, जल की मात्रा बहुत कम होती है और कोई निश्चित धारा भी नहीं होती। और इसका जो अपरदन वाला काम है वो धौलीकरण वाला है, जलीय सक्रियता के कारण, और अपघर्षण और सन्निघर्षण भी थोड़ा-थोड़ा होता है, बड़ी धीमी गति से परिवहन होता है। इसका एक रूप देख सकते हैं कि अवसाद का रूपांतरण है कि उछलता हुआ पानी, अब गैस, भाप और गर्म पानी दोनों निकलते हैं और 60-60 मीटर की ऊंचाई तक पानी जाता है। तो ये आइसलैंड में, न्यूजीलैंड में, इस तरह के राज्यों में मिलते हैं। आइसलैंड का ग्रेट गेसर और अमेरिका में है येलोस्टोन नेशनल पार्क, उसमें ओल्ड फेथफुल नाम से है, जो हर पैंसठ मिनट में पाँच मिनट के लिए अपना काम करता है। हिमालय की तराई में भी बहुत जगहों पर पाताल तोड़ की ये परिस्थितियाँ मिलती हैं। और एक लंदन में बेसिन है इसी प्रकार का। मास्को के पास भी आर्टिजन कूप मिलते हैं। अफ्रीका में देखें, सहारा के रेगिस्तान में पाताल तोड़ कुएँ मिलते हैं, उनसे ही पानी मिल पाता है वहाँ तो।
अब स्थलाकृति के बारे में जानते हैं। यहाँ भूमिगत जल धौलीकरण की क्रिया करेगा जब उसे मिल जाएगी चूना पत्थर, डोलामाइट, शैल की लवण, शैल खड़ी, खड़िया। ये चूना पत्थर बहुत ज़्यादा घुलनशील होता है और जल इसमें सक्रिय हो जाता है, जलवायु आर्द्र अगर हो तो, और इस प्रकार से कार्स्ट स्थलाकृति बनती है। कार्स्ट जो है युगोस्लाविया के सर्बोक्रोट भाषा में क्रास शब्द से बना है, इसका मतलब है चूना पत्थर। तो लवण शैल, खड़िया, शैल खड़ी, डोलेमाइट, अगर ये सारी चट्टानें मिल जाएं तो चूने में डोलेमाइट सबसे कम घुलनशील होता है। और इसमें नुकीली चोटियों वाली पहाड़ियाँ, स्तंभ, गुफा, अफगानिस्तान में जैसे तोरा बोरा की पहाड़ियाँ हैं, मेहराब जैसा बन जाता है। युगोस्लाविया में देखें तो दिनारिक आल्प्स क्षेत्र में भी बहुत ही स्थलाकृतियाँ देखने को मिलती हैं। एड्रियाटिक सागर के किनारे 480 किलोमीटर लावा और 80 किलोमीटर चौड़ी पट्टी में चूना फैला हुआ है। इंग्लैंड में देखें तो पेनीज, ग्रीस, स्पेन, मेक्सिको में यूकाटन, एशिया में उत्तरी मलाया, किरथर श्रेणी, कश्मीर में मध्य हिमालय, कांगड़ा घाटी, रोहतास का पठार, भेड़ा घाट, बहुत सारी जगहों पर ये मिलती है, लेकिन बहुत छोटे क्षेत्रफल में। इसके लिए कौन सी दशाएं चाहिए? तो भाई बात हो चुकी है, घुलनशील शैल होनी चाहिए और शैल में संधियों का अच्छी तरह से विकास होना चाहिए, संस्तर पतला होना चाहिए, बड़े पैमाने पर चूना मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है। <clears throat> गहरी बड़ी घाटियां होनी चाहिए, जलापूर्ति के लिए बरसात अच्छी खासी होनी चाहिए। अब इसके रूप देखते हैं। सबसे पहले है टेरारोसा। चूने की सतह पर जल के रिसकर भूमिगत होने पर घुलन क्रिया होती है और लाल और मृत्तिका युक्त मिट्टियों के अवशेष छूट जाते हैं। तो ये लेटराइट मिट्टी से मिलता जुलता ही है।
फिर है लैपीज या कैरन। वर्षा से प्राप्त जल भूमिगत हो जाता है और उसकी सतह काफ़ी ऊंचा नीचा कर देती है, तो जो चाक चट्टाने हैं उनमें संधियां और जोड़ों में गहरी दरारें आ जाती हैं। तो असमान अघुलनशील कठोर भाग तो खड़े रह जाते हैं और ये बड़े पैने प्रकार के, नंगे पैर तो चलना मुश्किल हो जाता है। जर्मनी में इसे कारेन, इंग्लैंड में क्लिंट्स और युगोस्लाविया में बोगाज कहते हैं। इसे लैपीज कहा जाता है, लैपीज। फिर है घोल रंध्र। तो घोल रंध्र में चूने के प्रदेश में घोल रंध्र बहुत बड़े इलाके में, और ये कीपाकार होते हैं, बेलनाकार गर्त या छिद्र होते हैं। ये जल घुलन के कारण से असंख्य गोल रंध्र बन जाते हैं। गहराई इनकी 10 से 20 मीटर तक भी होती है। अगर ये बड़े बड़े हो जाएं, आकार बहुत ज़्यादा बढ़ जाए तो डोलाइन बन जाता है, डोलाइन उसे कहा जाता है फिर। और छिद्रों की मात्रा बढ़ जाए तो ये छलनी जैसा हो जाता है। फिर है विलयन रंध्र। <clears throat> जब घोल रंध्र का आकार बढ़ने लग जाता है तो इन दरारों के सहारे जल अपना रास्ता बना लेता है और आसपास का पानी इन छिद्रों के सहारे भूमिगत हो जाता है। कई बार तो इसमें नदियां गायब हो जाती हैं। देखिए नेपाल में पोखरा घाटी है, वहाँ पर फेवा नदी गायब हो जाती है। फिर आता है डोलाइन। युगोस्लाविया में कार्स्ट प्रदेश में विलयन रंध्र से बड़े आकार में घरेलू रंध्र कीपाकार होते हैं तो उनको डोलाइन कहते हैं। सर्बिया में डोलिनास कहा जाता है। ये फ्रांस और युगोस्लाविया में सबसे ज़्यादा हुए। डोलाइन इसका नाम दिया गया। फिर है युवाला, सकुंड कहते हैं। ये मिश्रित घोल रंध्र भी इसको कहा जाता है। ये बड़े आकार के कुंड हैं। तो विद्यार्थियों जब कभी कई डोलाइन आपस में मिल जाएं घोलन क्रिया के कारण से तो युवाला बन जाता है। कई बार तो डोलाइन के धौलीकरण या डोलाइन की ऊपरी छत गिर जाती है तो भी ये बन जाते हैं। अच्छा, व्यास होता है इनका एक किलोमीटर या दो किलोमीटर तक दीवार इनकी खड़ी होती है और इतने बड़े होते हैं, कई बार बड़ी नदियां भी इसमें लुप्त हो जाती हैं। अगला है पोलिये या राजकंड। राजकुंड युवाला से ज़्यादा बड़ा अगर गर्त बन जाए तो उसे पोलिये कहते हैं। इसकी तली समतल होती है, दीवार खड़ी होती है और पोलिये की तली में अपेक्षाकृत कठोर संरचना वाली चट्टानें मिलती हैं, इसलिए इनकी गहराई ज़्यादा नहीं होती। ये युवाला और पोलिये एक समान जैसे ही होते हैं।
युवाला का आकार कुछ एकड़ तक सीमित होता है, जबकि जो पोलिये है वो कई वर्ग किलोमीटर तक फैला हुआ होता है। फिर आता है पोनोर। पोनोर चूना प्रदेश में कीपनुमा छिद्रों की निचली नली जैसी आकृति है। ये गुफानुमा मार्ग है असल में, और ये निकलते हुए छिद्रों की नीचे की गुफाओं से जोड़ने वाली चीज़ है असल में। फिर आता है कावर्न, इसको गुफा कहते हैं, कावर्न। कार्स्ट प्रदेशों में संधियों और दरारों के कारण से पोनोर और डोलाइन के द्वारा पानी नीचे चला जाता है, और जब बहुत ज़्यादा धौलीकरण हो जाता है तो कार्स्ट गुफाएं बन जाती हैं। तो देखिए अफगानिस्तान में जैसे तोरा बोरा जो है गुफा है, तो वहाँ इस प्रकार की बन जाता है। अमेरिका में देखें तो केंटुकी की गुफाएं, एड्रियाटिक सागर में देखें तो बहुत सारी बड़ी बड़ी गुफाएं वहाँ पर, ये कई मंजिल गहरी होती हैं। फिर है धंसती निवेशिका यानी सिंकिंग क्रीक। असंख्य छिद्रों के कारण कार्स्ट मैदान का धरातल जो है छलनी जैसा हो जाता है और कार्स्ट में बहती हुई नदी का जल छिद्रों से भूमिगत हो जाता है। ये छोटी नदियाँ ऐसे धरातल पर धंसती निवेशिकाओं के रूप में बहती हैं। संपूर्ण जल के लुप्त होने पर धरातल के ऊपर बहने वाली नदी भी गायब हो जाती है, लुप्त हो जाती है। इंडियाना में ऐसा उदाहरण है एक, उसे कहते हैं लोस्ट रिवर, तेरह किलोमीटर तक धरातल के नीचे चलती है। फिर है अंधी घाटी, शुष्क घाटी। धरातल के ऊपर जिस जगह पर नदी का जल भूमिगत होता है उसके आगे सतह पर नदी घाटी जल तो बहता नहीं है तो वो घाटी शुष्क रह जाती है। इसे शुष्क नदी तल कहते हैं। <clears throat> और क्योंकि ये अलग अलग छिद्रों से अगर नदी लुप्त हो जाए तो आगे किस दिशा में जा रही है, कहाँ जा रही है, ये पता लगता है, उसे अंधी घाटी कहने लग जाते हैं। फिर है काष्ठ घाटी। ये घुलन क्रिया द्वारा चौरस तल और तीव्र खड़े ढालों वाली यू आकारी घाटी होती है, उसे कार्स्ट घाटी कहते हैं। फिर है प्राकृतिक पुल। ये दो तरह से बनता है वैसे ये, एक तो कि कंदरा की छत गिर जाए तो बन जाता है, और दूसरा है कि जब विलयन छिद्र जो है भूमिगत होकर लुप्त हो जाते हैं तो घुलनशील क्रिया के द्वारा ये कंदरा बन जाती है, और जब कंदरा का ये छत टूट जाती है तो या फिर छत छत बनी भी रहे तो और अच्छा है, क्योंकि वो पुल जैसा बन जाएगा। वर्जीनिया में एक प्राकृतिक पुल है, दुनिया में मशहूर है, उसके चित्र हम कई जगहों पर देखते हैं।
फिर आता है हम्स यानी चूर्णकूट। चूने के प्रदेश में ज़्यादातर जो चट्टानें वो घुलनशील क्रिया द्वारा खत्म हो जाती हैं, लेकिन जो कठोर शैल रह जाती हैं उन्हें युगोस्लाविया में हम्स कहते हैं। फिर देखते हैं निक्षेप के रूप में कौन सी चीज़ें बनती हैं इससे। तो पहले बनता है स्टेलेक्टाइट और इसे कहते हैं आश्चुताश्म। ये छत से जब रिश्ता हुआ जल टपकता है तो उसमें तो घुले हुए पदार्थ हैं बहुत सारे, तो ज़्यादा गर्मी के कारण से वाष्पीकरण हो जाता है, वो सूखने लगता है, तो कंदरा की छत से पदार्थों का निक्षेप होने लग जाता है, तो ऊपर से लटके हुए रूप में ये होता है और ये छत से फर्श की ओर बढ़ता है। ये आकाश से लटके हुए होते हैं, तो इन्हें आकाशी स्तंभ भी कह देते हैं। और कंदरा की छत के पास ये मोटे और चौड़े और नीचे की तरफ पतले। दूसरा महत्वपूर्ण है स्टेलेगमाइट या निश्चुताश्म। ये ठीक इसके उल्टे हैं आश्चुताश्म के। कंदराओं की छत से टपकता हुआ जो जल है वो नीचे एकत्र होता है, ये भी जमते जमते स्तंभ बनने लग जाता है, ये पातालीय स्तंभ बन जाता है। ये नीचे तो मोटा और ऊपर पतला होता रहता है। इसके बाद है केव पिलर। ये गुफाओं की छत पर जब लटकते लटकते जो स्टेलेगमाइट और स्टेलेक्टाइट आपस में मिल जाते हैं तो एक स्तंभ बन जाता है। फिर है हेलिक्टाइट। अब कैल्शियम कार्बोनेट से बनने वाले ये आकृतियाँ होती हैं, धागे के समान पतली सर्पिल मालाकार आकृतियों में, इनको हेलिक्टाइट कहते हैं। इस प्रकार से ये सब स्थलाकृतियाँ चूना पत्थर में, चूना प्रदेशों में देखने के लिए मिलती हैं।